हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप? आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। आइए जाने छत्तीसगढ़ बोर्ड दसवीं तथा बारहवीं परीक्षा में फेल हुए छात्रों के लिए क्रेडिट योजना के तहत आप पुनः परीक्षा दे सकते हैं और छत्तीसगढ़ बोर्ड में दसवीं तथा बारहवीं की पूरक परीक्षा का टाईम टेबल भी आ चुका है। जान लेते हैं इस वीडियो में फेल हुए छात्रों के लिए क्रेडिट योजना के के लिए आनलाईन आवेदन फॉर्म भी निकल चुके हैं और पूरक परीक्षा का टाईम टेबल। लाखों विद्यार्थी फेल हुए हैं और लाखों विद्यार्थी को सप्लीमेंट्री भी मिली है, तो उन ले उन लोगों के लिए यह वीडियो बहुत ज़रूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज आपके काम की खबर। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की खबरों के लिए YouTube channel more creative red button दबाकर सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें। चलिए देखते हैं पूरा टाईम टेबल। दसवीं तथा बारहवीं में फेल छात्रों के लिए क्रेडिट योजना 27 मई 2019 से कर सकते हैं आप आनलाईन आवेदन। जो छात्र दसवीं तथा बारहवीं में फेल हो गए हैं उन लोगों के लिए क्रेडिट योजना है। उसी प्रकार से मध्य प्रदेश में ये योजनाएं चलाई जाती है जो फेल हो जाते हैं, ठीक है, तो छत्तीसगढ़ में इसका नाम दूसरा दिया गया है क्रेडिट योजना और मध्य प्रदेश में यह दूसरे नाम से चलाई जाती है। दसवीं बारहवीं बोर्ड परीक्षा में फेल हुए छात्रों को फिर परीक्षा का अवसर मिलेगा। इस बार फिर क्रेडिट योजना के माध्यम से छात्र परीक्षा दे सकेंगे। माध्यमिक शिक्षा मंडल पूरक के साथ इनकी परीक्षा भी आयोजित करेगा, मतलब पूरक परीक्षा भी होगी साथ में और क्रेडिट योजना वालों के भी लिए भी परीक्षा होगी। दोनों परीक्षाओं के लिए आवेदन 27 मई से 10 जून तक किया जा सकता है, ठीक है। 27 मई से आनलाईन आवेदन करना है आपको। किस कारण यदि छात्र इस स्थिति में आनलाईन आवेदन नहीं कर सकते, यदि आप 27 मई से 10 जून तक आनलाईन आवेदन नहीं कर सकते तो ऐसे छात्रों को लेट फीस लगेगी और वह लेट फीस 11 जून से 18 जून तक आनलाईन आवेदन करके कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में फिर आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। तो इसलिए जो विद्यार्थी फेल हुए हैं, चाहे वो पूरे सब्जेक्ट में हो या फिर तीन चार सब्जेक्ट में हो, तो वे क्रेडिट योजना के तहत 27 मई 2019 से 10 जून 2019 तक आनलाईन आवेदन कर दे और पूरक परीक्षा के साथ में अपनी परीक्षा दे दे और अपनी अगली कक्षा में प्रवेश करें। साल बर्बाद न करें, क्योंकि क्रेडिट योजना भी अच्छी योजना है। इसके तहत आपको सरकार या शिक्षा मंडल पुनः चांस दे रहा है, इसलिए इस चांस को न गंवाएं।
पाँच जुलाई को होगी परीक्षा, पौने दो लाख छात्र हो सकेंगे शामिल। क्रेडिट योजना के तहत पौने दो लाख विद्यार्थी शामिल होंगे और यह पाँच जुलाई को शुरू होगी। अधिकारियों का कहना है कि दसवीं और बारहवीं की मुख्य परीक्षा में फेल छात्र क्रेडिट योजना की मदद से फिर परीक्षा दे सकेंगे। इसमें वे चाहे कितने भी विषय में फेल हों, इस परीक्षा में शामिल हो सकेंगे। यह एक तरह की अवसर परीक्षा है। दसवीं व बारहवीं बोर्ड परीक्षा में इस बार साढ़े छः लाख परीक्षार्थी शामिल हुए थे। इसमें से करीब पौने दो लाख छात्र ऐसे हैं जिन्हें पूरक मिला है या फिर फेल हो गए हैं। ठीक है, पूरक के साथ ही पाँच जुलाई से क्रेडिट योजना की अवसर परीक्षा भी आयोजित की जाएगी। अफसरों ने बताया कि क्रेडिट योजना के तहत परीक्षा देने वाले छात्रों की अंकसूची पर अवसर का उल्लेख किया जाएगा। मतलब सारा काम मेन एग्जाम की तरह होगा, आपको अंकसूची भी मिलेगी, लेकिन आप आनलाइन आवेदन फॉर्म भर दें और इस योजना का लाभ लें, साल बर्बाद न करें। ओपन स्कूल की अवसर परीक्षा भी अगस्त में। ओपन स्कूल दसवीं तथा बारहवीं की अवसर परीक्षा अगस्त में आयोजित की जाएगी। ओपन स्कूल मुख्य परीक्षा के नतीजे 30 मई तक आने की संभावना है। रिजल्ट आने के बाद फिर अवसर परीक्षा के लिए प्रक्रिया शुरू होगी। ओपन स्कूल की मुख्य परीक्षा में इस बार एक लाख पैंतालीस हजार विद्यार्थी शामिल हुए हैं। अफसरों का कहना है कि ओपन स्कूल की अवसर परीक्षा में न सिर्फ ओपन स्कूल के छात्र बल्कि माध्यमिक शिक्षा मंडल और सीबीएसई समेत अन्य बोर्ड से फेल हुए छात्र भी शामिल हो सकते हैं। ठीक है, ओपन मतलब जो पत्राचार माध्यम से दसवीं तथा बारहवीं की परीक्षाएं होती है, वो भी, उनको भी क्रेडिट योजना का लाभ मिलेगा और इसका रिजल्ट आएगा तीस मई को। ठीक है, तीस मई के रिजल्ट आने के बाद जब आप यदि परीक्षा में फेल हो जाते हैं तो आप पुनः क्रेडिट योजना में शामिल होकर के इस परीक्षा का लाभ ले सकते हैं और फिर पुनः अगले साल दूसरी कक्षा में जा सकते हैं। ठीक है, अब हम देखेंगे दसवीं तथा बारहवीं बोर्ड की पूरक परीक्षाओं के टाईम टेबल। 27 मई को यह खबर आई है, दसवीं तथा बारहवीं की पूरक परीक्षाएं पाँच जुलाई से होंगी। टाईम टेबल देख लेते हैं क्या है। छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल ने पूरक परीक्षा 2019 के लिए टाईम टेबल जारी कर दिया है। दसवीं की परीक्षा पाँच से पंद्रह जुलाई तक होगी। ठीक है, दसवीं की जो पूरक परीक्षा है पाँच जुलाई से पंद्रह जुलाई तक, बारहवीं की पूरक परीक्षा पाँच से अठारह जुलाई तक और वहीं पर बारहवीं वोकेशनल बोर्ड की पूरक परीक्षा पाँच से पंद्रह जुलाई तक। ठीक है ना। डिप्लो डिप्लोमा इन एजुकेशन प्रथम, प्रथम वर्ष की परीक्षा पाँच से बाईस जुलाई तक होगी। परीक्षाएं सुबह नौ बजे से बारह, दोपहर बारह, साढ़े बारह बजे तक चलेंगी। सारी जो परीक्षाएं हैं, चाहे वो दसवीं की हो, बारहवीं की हो, बारहवीं वोकेशनल की हो या फिर diploma in education first year की हो, ये सभी परीक्षाएं सुबह नौ बजे से साढ़े बारह बजे तक चलेंगी। आवेदन सत्ताईस मई से दस जून तक आप ऑनलाइन कर सकते हैं। विलंब अगर आवेदन करते हैं तो आपको साढ़े पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा शुल्क लगेगा और वह ग्यारह से अठारह जून तक लग सकता है। उसके बाद आपके आवेदनों पर कोई विचार नहीं किया जाएगा, ठीक है। इसलिए समय रहते ये सब कर लें। इस बार दसवीं में इकतीस हज़ार तीन सौ बयासी परीक्षार्थियों को पूरक की पात्रता मिली है। कुल एक सौ बावन परीक्षार्थियों के परिणाम विभिन्न कारणों से रोके गए हैं। बारहवीं के तीस हज़ार तीन सौ सत्तासी परीक्षार्थियों को पूरक की पात्रता मिली है। कुल एक सौ चौंतीस परीक्षार्थियों के परिणाम विभिन्न कारणों से रोके गए हैं। विभिन्न कारणों का मतलब होता है कहीं अगर गलती प्रकरण में पकड़ा जाओ थोड़ा सा केस वगैरह बन जाता है, इसलिए उनके परिणाम रोक दिए जाते हैं, चाहे वो दसवीं हो या फिर बारहवीं के छात्र हों। दसवीं तथा बारहवीं बोर्ड परीक्षा में फेल हुए या पूरक आए छात्र छात्राओं के लिए पूरक अवसर परीक्षा में फिर से मौका मिलेगा। मतलब जिनको पूरक आई है और जो फेल हो गए हैं उनको पुनः अवसर मिल रहा है, तो आप इस अवसर का लाभ उठाएं। अब टाईम टेबल, दसवीं का टाईम टेबल, दसवीं का टाईम टेबल है पाँच जुलाई को परीक्षा चालू होगी। प्रथम भाषा हिंदी का पेपर पाँच जुलाई को होगा। फिर पाँच जुलाई को अंग्रेजी का भी होगा, मराठी का भी होगा और उर्दू का भी होगा, ठीक है। फिर वहीं पर छः जुलाई को सामाजिक विज्ञान का पेपर होगा, ठीक है, और आठ जुलाई को द्वितीय भाषा और सामान्य अंग्रेजी का होगा। फिर नौ जुलाई को जो पेपर होगा आपका गणित का होगा और दस जुलाई को आपका जो पेपर होगा तृतीय भाषा संस्कृत, मराठी, बंगाली, गुजराती और तेलुगु, ठीक है। उसके बाद ग्यारह जुलाई को जो आपका पेपर होगा व्यावसायिक पाठ्यक्रम का होगा और बारह जुलाई को विज्ञान का होगा। फिर वहीं पर तेरह जुलाई को जो आपका पेपर होगा द्वितीय भाषा व तृतीय भाषा के तौर पर हिंदी का, और पंद्रह जुलाई को जो आपका पेपर होगा दिव्यांगों के लिए संगीत, ड्राइंग और पेंटिंग। इस प्रकार से दसवीं की परीक्षाएं पाँच जुलाई 2019 से पंद्रह जुलाई 2019 तक चलेंगी। सभी समयवार, दिनांक वाइज, प्रश्न पत्र वाइज टाईम टेबल दिया गया है। और परीक्षाएं आपकी कब से होंगी? सुबह नौ बजे से दोपहर साढ़े बारह बजे तक, ठीक है जी। अब हम बारहवीं का देखते हैं। बारहवीं का टाईम टेबल पाँच जुलाई से परीक्षा चालू होगी। पाँच जुलाई को आपका गणित का पेपर होगा, वह नवीन पाठ्यक्रम, गणित व नवीन पाठ्यक्रम में जो गणित आया है उसका भी होगा पाँच जुलाई को। छः जुलाई को आपका प्रथम भाषा विशिष्ट हिंदी, अंग्रेजी, मराठी और उर्दू का होगा, ठीक है। फिर आठ जुलाई को जो आपका पेपर होगा वह भूगोल का होगा। नौ जुलाई को पेपर होगा भारतीय संगीत, drawing and designing, dancing, steno और टाइपिंग का होगा, ठीक है। फिर दस जुलाई को आपका पेपर होगा पर्यावरण, सिर्फ क्रेडिट योजना वालों के लिए, ठीक है ना।
दस जुलाई को। उसके बाद ग्यारह जुलाई को जो आपका पेपर होगा, इतिहास, भौतिकी, elements of commerce and management, ठीक है जी। उसके बाद बारह जुलाई को आपका पेपर होगा कंप्यूटर एप्लीकेशन का। तेरह जुलाई को आपका पेपर होगा अर्थशास्त्र, जीव विज्ञान, applied economics and commercial geography. फिर नवीन पाठ्यक्रम में जीव विज्ञान व अर्थशास्त्र, तेरह जुलाई को ज़्यादा पेपर होंगे, ठीक है। फिर पंद्रह जुलाई को होगा द्वितीय भाषा में सामान्य हिंदी, अंग्रेजी व अन्य का, जो भी और अन्य भाषा हैं जैसे तेलुगु, बंगाली, उर्दू, इनका भी पंद्रह जुलाई को पेपर होगा। फिर सोलह जुलाई को होगा राजनीति विज्ञान का, रसायन विज्ञान का और बुक कीपिंग का, ठीक है। फिर सत्रह जुलाई को होगा संस्कृत का और अठारह जुलाई को होगा वाणिज्य गणित का। इस प्रकार से बारहवीं की परीक्षाएं पाँच जुलाई 2019 से अठारह जुलाई 2019 तक चलेंगी और परीक्षा का समय आपका सुबह नौ बजे से दोपहर साढ़ा साढ़े बारह बजे तक रहेगा। इस प्रकार से इस वीडियो में हमने दसवीं तथा बारहवीं में जिनको सप्लीमेंट्री आई है उनका टाइम टेबल और आनलाइन आवेदन फॉर्म की तिथि और परीक्षाएं कब से होगी उसके बारे में जाना है। और दसवीं तथा बारहवीं में जो विद्यार्थी फेल हो गए हैं उनके लिए क्रेडिट योजना के तहत आप फॉर्म भर सकते हैं और अपना साल बर्बाद करने से बचा सकते हैं। ये दोनों चीज़ हमने जाना है। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की खबरों के लिए YouTube channel more creative को रेड बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको शीघ्रता से मिले। मिलते हैं सर अगले इसी प्रकार आपके काम की खबर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।